हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? और पॉलिटिकल न्यूज़ में बात करेंगे Nikki Haley की। जी हाँ, अमेरिकी प्रेसिडेंशियल रेस से वो बाहर हो चुकी है, उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया है, कैंपेन को खत्म कर दिया है। Donald trump ने प्राइमरी में उनको हरा दिया है। उम्मीदवारी की रेस से बाहर होने वाली वो दूसरी भारतवंशी हैं। इससे पहले विवेक रामास्वामी रिपब्लिकन पार्टी की ओर से जब उनको हार का सामना करना पड़ा तो उन्होंने उम्मीदवारी से अपना नाम वापस ले लिया। अमेरिका में इंडियन ओरिजिन की फॉर्मर गवर्नर Nikki Haley ने रिपब्लिकन पार्टी की ओर से प्रेसिडेंशियल पोजीशन की उम्मीदवारी के लिए अपने कैंपेन को यहाँ पे खत्म कर दिया है, जिसके लिए उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने साफ तौर पर लिखा यहाँ पर, I end my campaign with the same words I begin it from the book of Joshua. I direct them to all Americans, but especially to so many of the women and girls out there who put their faith in our campaign. Be strong and courageous. ये एक पूरा यहाँ पे उन्होंने ट्वीट किया। तो वहीं Donald trump, जिन्होंने Nikki Haley को हरा दिया है प्राइमरी में, और नवंबर 2024 में यानी इस साल के एंड में चुनाव के लिए, प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए अपना रास्ता साफ कर लिया है। उन्होंने भी प्राइमरी, प्राइमरी में Super Tuesday में कल जब जिस तरीके से जब डिक्लेयर हुआ तो उन्होंने कहा कि ये ऐतिहासिक दिन है। Nikki Haley को हराकर Donald trump ने एक तरीके से यहाँ यहाँ पर अपनी खुशी जाहिर की। उन्होंने मार-ए-लागो में अपने रिजॉर्ट में Super Tuesday को अमेरिका के लिए, अमेरिका के इतिहास में एक खास दिन बताया। जाहिर सी बात है, खास तो होगा ही, क्योंकि अब उनके रास्ते में कोई नहीं है, Nikki Haley नहीं है, कोई नहीं है। अब रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से सिर्फ और सिर्फ Donald trump मैदान में है, उनका मुकाबला होगा डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार से। तो Nikki Haley ने रिपब्लिकन पार्टी की ओर से अपने प्रेसिडेंशियल रेस को एक तरह से अपनी इस रेस को यहाँ पे ख़त्म कर दिया, अपने प्रचार अभियान को आज जो है वेंसडे को रोक लगा दी है। और Super Tuesday के बाद जब 15 स्टेट्स की प्राइमरी में उनको हार का सामना उनको जब करना पड़ा, उसके बाद ये डिसीजन लिया। Nikki Haley इंडियन ओरिजिन की अमेरिकी लीडर हैं और लोग उन्हें बेहद पसंद भी करते हैं। Nikki Haley रिपब्लिकन पार्टी में Donald trump के इलेक्शन कैंपेन में सबसे बड़ी रुकावट थी, लेकिन अब ये रुकावट खत्म हो चुकी है। Donald trump के साथ उनके, जब वो प्रेसिडेंट थे रहते हुए वो उनके साथ काम कर चुकी हैं। Donald trump रिपब्लिकन पार्टी से, Nikki Haley भी रिपब्लिकन पार्टी से। Donald trump ने उन्हें यूनाइटेड नेशंस में अमेरिकी एम्बेसडर के तौर पर भी उस वक्त नियुक्त किया था। Donald trump की लोकप्रियता के आगे एक तरह से ये कहा जाए कि Nikki Haley लगातार कोशिश तो कर रही थी, लेकिन उनकी लोकप्रियता के आगे जिस तरीके से लोग अमेरिका में उनको पसंद करते हैं, उसके आगे Nikki Haley की लोकप्रियता कुछ काम नहीं आ पाई और यहाँ पर Donald trump जीत गए हैं।
आपको बता दें कि अपने इलेक्शन कैंपेन ने में Nikki haley ने जब वो अपना कैंपेन चला रही थी, कई तरीके से उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप पर अटैक किया, उनकी एज को लेकर, उनके कैरेक्टर को लेकर, उनके फिटनेस को लेकर तमाम तरह के सवाल सवालों को उन्होंने उठाया और हेली ने बार बार कहा, वार्निंग दी कि डोनाल्ड ट्रंप बाइडन के खिलाफ आम चुनाव हार जाएंगे, लेकिन वो ट्रंप से पिछड़ गई। जी हाँ, डोनाल्ड ट्रंप से वो पिछड़ गई और अब डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से मैदान में है। Nikki haley ने वर्मोंट में रिपब्लिकन प्राइमरी इलेक्शन में डोनाल्ड ट्रंप पर जीत हासिल करके वैसे सभी को हैरान कर दिया था और ऐसी वो पहली महिला थी। हेली को उस वक्त 49.9 फीसदी और फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को 45.8 वोट्स प्राप्त हुए थे, मिले थे। देखा जाए डोनाल्ड ट्रंप दूसरे स्टेट के प्राइमरी इलेक्शन में बढ़त बनाने में कामयाब रहे, जिससे कि रिपब्लिकन की ओर से दावेदारी में वो सबसे आगे हो गए और Nikki haley पीछे हो गई। रिपब्लिकन पार्टी की ओर से प्रेसिडेंशियल पोजीशन की दावेदारी हासिल करने के लिए दोनों जो कैंडिडेट्स थे, डोनाल्ड ट्रंप और Nikki haley को 1215 यानी 1215 डेलीगेट्स की जरूरत थी, प्राइमरी में जीतने की जरूरत थी। लेकिन अगर देखा जाए तो उसमें डोनाल्ड ट्रंप के खाते में 893, 893 और Nikki haley के खाते में 66 डेलीगेट्स आए, यानी बहुत ज़्यादा कम, बहुत ज़्यादा कम। तो जाहिर सी बात है उन्हें हार नहीं था। अब प्राइमरी में सिर्फ दो जगह से उनको जीत हासिल हुई थी Nikki haley को और बाईस जो बाकी जो जगह हैं वहां से डोनाल्ड ट्रंप को। अपने इलेक्शन कैंपेन के दौरान हेली रिपब्लिकन प्रेसिडेंशियल प्राइमरी जीतने वाली फर्स्ट महिला वो बनी और इतिहास रच दिया। वो डेमोक्रेटिक या रिपब्लिकन प्राइमरी में जीत हासिल करने वाली पहली इंडियन ओरिजिन की कैंडिडेट थी। अगर हम देखें पिछले तीन भारत भारतवंशी प्रेसिडेंशियल पोजीशन के उम्मीदवार 2016 में बॉबी जिंदल, 2020 में कमला हैरिस और 2024 में विवेक रामास्वामी, अभी हाल ही में। तो एक भी प्राइमरी जीतने में वो सक्सेसफुल नहीं रहे थे, लेकिन दो दो प्राइमरी जीती Nikki haley ने। Nikki haley ने पूरे कैंपेन में खुद को इकोनॉमिक और जो फॉरेन पॉलिसीज होती हैं उसको लेकर स्ट्रॉन्ग अपने व्यूज रखे, पॉइंट्स रखे। उन्होंने कहा कि अमेरिकन ड्रीम को मैं ही सच कर सकती हूँ, इसलिए मुझे चुने। लेकिन लगता है लोगों पर उतना जादू Nikki haley का नहीं चला। Nikki haley ने डोनाल्ड ट्रंप को लगातार मुकाबला दिया, लेकिन उनको सिर्फ वर्मोंट और कोलंबिया में ही जीत मिली। निक्की ने आ, अगर हम देखें पिछले साल के उनके टेलीविज़न रिपब्लिकन जो बहस हुई थी उनमें उनमें उन्होंने स्ट्रॉन्ग जो है अपना प्रदर्शन किया था, स्ट्रॉन्ग तरीके से वो उभर कर आई थी। लेकिन आ, वो जो प्राइमरी बहस हुई थी उस बहस का यहाँ पर फिलहाल तो कोई फ़ायदा नहीं नज़र आया प्राइमरी में। हालांकि जितनी भी उन्होंने प्राइमरी जीती, जो दो प्राइमरी जीती, ये दो जीत कर भी उन्होंने एक तरीके से कमाल कर दिया है यहाँ पर। तो एक तरह से देखा जाए तो जो 24 स्टेट हैं जहाँ पर प्राइमरी इलेक्शन हुए, वहाँ पर हेली सिर्फ दो स्टेट में उनको जीत हासिल हुई। अब तक 24 स्टेट्स में प्राइमरी इलेक्शन हुए और उसमें जो है हेली को वर्मेंट में 92 परसेंट वोट मिले। ये एक बहुत कमाल की बात रही। यानी आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Nikki haley को कितना ज़्यादा पसंद किया गया वहाँ पर और कितनी ज़्यादा लोकप्रिय वो वहाँ थी। और अगर हम वॉशिंगटन की बात करें जहाँ पर उन्हें दूसरी जीत हासिल हुई 63 परसेंट वोट मिले थे। डोनाल्ड ट्रंप को वहाँ पर 33 परसेंट वोट मिले। यानी कि ये जो कहा जाता रहा है जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को हराना बहुत मुश्किल है, लेकिन दो प्राइमरी में जिस तरीके से Nikki haley ने मुकाबला किया डोनाल्ड ट्रंप का, ये कमाल का रहा है। इस तरीके से Nikki haley जो है रिपब्लिकन प्राइमरी जीतने वाली फर्स्ट महिला बन गई है, फर्स्ट फीमेल कैंडिडेट बन गई है। 2016 में वॉशिंगटन से Primary election वो हार गए थे और अब देखा जाए तो वॉशिंगटन से फिर से आ, वो यहाँ पर हारे। आखिरकार निक्की ने आ, एक तरह से कहा जाए अब जो है प्राइमरी के जब रिजल्ट आए Super Tuesday के बाद, आज बुधवार को ट्यूसडे वेंसडे को अपने कैंपेन को यहाँ पे समाप्त कर दिया है, ख़त्म कर दिया है, क्योंकि अब रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से सिर्फ एक चेहरा है और वो चेहरा है डोनाल्ड ट्रंप का। अब देखना ये होगा कि डोनाल्ड ट्रंप जिस तरीके से कई तरह के चार्जेस में वो फंसते हुए नजर आए और ऐसा एक बार तो ऐसा लगा आ, ऐसा लगा कि वो वो इस प्रेसिडेंट की दौड़ में, प्रेसिडेंशियल की जो रेस चल रही है इसमें वो आ, वो आ ही नहीं पाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हर चीज़ जो है एक तरह से उनके रास्ते में जो भी रोड़ा था वो ख़त्म होता गया, हर चीज़ को वो पार करते गए। और अब जो है Nikki haley को के लिए जो कहा जा रहा था कि Nikki haley उनके सामने एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, रिपब्लिकन पार्टी के सही हैं, आ, लेकिन प्राइमरी में जिस तरीके से हुआ, Super Tuesday में जिस तरीके से हुआ, वो ये बता रहा है कि फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप फिर से क्या प्रेसिडेंट बनने की राह पर निकल गए। तो अगर इतिहास को देखें तो पिछले 36 सालों में जिसने भी Primary election में जीत हासिल की है वो रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से चेहरा बना है प्रेसिडेंशियल रेस के लिए, प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के तौर पर। अब रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से डोनाल्ड ट्रंप हैं और Nikki haley को हार का सामना करना पड़ा, अपने इलेक्शन कैंपेन को यहाँ पर विराम देना पड़ा, ख़त्म करना पड़ा। आप क्या सोचते हैं Nikki haley के बारे में, किस तरीके से वो स्ट्रॉन्ग तरीके से, मजबूत तरीके से डोनाल्ड ट्रंप के सामने डटी रही और रिपब्लिकन पार्टी के लिए अब जो कैंडिडेट बनकर सामने आए हैं डोनाल्ड ट्रंप, आप उनके बारे में क्या सोचते हैं? क्या वो वाकई अमेरिकन ड्रीम को पूरा कर पाएंगे? क्योंकि कई तरह के मुद्दे हैं, चाहे गन वायलेंस का मुद्दा हो, तमाम तरह के और इमिग्रेशन का मुद्दा हो, इन्फ्लेशन का मुद्दा हो, फॉरेन पॉलिसी का मुद्दा हो, चाइना का चाइना का मुद्दा हो, चाहे रशिया से मुकाबला हो, तमाम तरह की जो प्रॉब्लम से घिरा हुआ है अमेरिका कहीं ना कहीं। सुपर पावर ज़रूर कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर भी मुश्किलें कम नहीं हैं। ऐसे में आप क्या सोचते हैं इस इलेक्शन को लेकर, Nikki Haley को लेकर, Donald trump ने जिस तरीके से Nikki Haley को हराया है उसको लेकर आप इस बारे में क्या सोचते हैं? Nikki Haley जिस तरीके से स्ट्रॉन्ग तरीके से Donald trump के सामने डटी रही, अपनी बात उन्होंने सामने रखी, लोगों ने उनको पसंद भी किया, प्राइमरी के जो बहस हुई उसमें भी लोगों ने पसंद किया। आप क्या सोचते हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट Donald trump अब रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं और Nikki Haley बाहर हो गई हैं, क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जाने से पहले मेरा चैनल लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर लें। पॉलिटिकल न्यूज़, एंटरटेनमेंट न्यूज़ और तमाम न्यूज़ के लिए मेरे साथ जुड़े रहें।